दोस्तों Madan Boutique चैनल में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों आज हम आपको salwar me प्लेटें डालना बताएंगे और बेल्टें चढ़ाना बताएंगे। तो दोस्तों ये देखिए, ये हमारी belt है, हमने इसको तैयार कर लिया है। और हमारे एक सब्सक्राइबर का कमेंट आया था कि प्लेटें डालना बताएं हमें salwar में, तो ये स्पेशल उनके लिए वीडियो बना रहा हूँ मैं। तो दोस्तों ये देखिए, ये हमारी belt है, ये हमने रेडी कर ली है और ये हमने इसको भी जोड़ लिया salwar को। ये देखिए। अब दोस्तों कई बार क्या होता है, कई बार ये साइज जो हमारा belt के साइज ये कम भी हो जाता है, ज़्यादा भी हो जाता है। और कई बार ये जो हमारा कपड़ा होता है ये अर्ज में भी कम होता है और निकालने किसी किसी का निकालने का तरीका भी अलग अलग होता है, तो उसके हिसाब से ये हमारा घेर भी निकलता है दोस्तों। तो ये अलग अलग तरीके से घेर निकलता है, तो इसको इसमें एडजस्ट करना ये बहुत ही आसानी से हो जाता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। ये देखिए, ये हमने ये आसन वाला हिस्सा लिया है, ये जो हमारी सिलाई है हम इस सिलाई को यहाँ पे मिलाएंगे। ये देखिए जो हमारी belt है, ये देखिए, और इसको हम यहाँ पर लेके आएंगे। ये देखिए, अब यहाँ पर हम एक निशान लगा लेंगे दोस्तों। ये देखिए, ये हमारी जितनी belt है ये हमने इतना निशान लगा लिया दोस्तों। अब दोस्तों इसमें से हम छः इंच कम करेंगे। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों। अब दोस्तों इसमें हमें नौ इंच के अंदर ये जितना भी हमारा कपड़ा है ये हम नौ इंच के अंदर एक साइड में एडजस्ट करेंगे, यानी डबल हो जाएगा हमारा अट्ठारह इंच। तो हम इसको सारे कपड़े को अट्ठारह इंच में एडजस्ट करेंगे। तो दो, दोस्तों देखिए कैसे करेंगे, हम मशीन पर चलते हैं। तो दोस्तों ये देखिए, ये हमने पहले इसको यहाँ से नापा अपनी belt के बराबर। देखिए अब इसमें से हम छः इंच पर ये निशान लगा दिया, हमने कम कर दिया इसमें से। अब इस पर हम यहाँ पे एक कट लगा लेंगे। ये देखिए। अब दोस्तों जो ये दूसरी साइड का आसन है हम इसको ऐसे लेंगे, ये देखिए, और इसको हम अपनी मशीन में ऐसे ही रख देंगे नीचे। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों। अब दोस्तों हमें ये देखना है कि एक तो बराबर प्लेटें आनी चाहिए और हमें जो गैप देना है इनमें प्लेटों के बीच में, वो गैप भी हमारा बराबर होना चाहिए। तो दोस्तों पहले या तो आप इंची टेप से नाप कर ऐसे निशान लगा के भी कर सकते हो। जैसे हमें तीन इंच की प्लेट उठानी है तो हम यहाँ पे ऐसे तीन इंच पर ऐसे निशान लगा लेंगे। या आपको ज़्यादा बड़ी प्लेट लगानी है, ज़्यादा कपड़ा है आपका, तो आप चार इंच की भी लगा सकते हो, लेकिन दोस्तों तीन इंच की प्लेट ठीक रहेंगी। तो ये देखिए, मैं यहाँ पर पहले जो हमारी आसन वाली सिलाई है किनारे की, उस पर मैं ये ये यहाँ तक मैंने सुई को लेके आ गया हूँ मैं। अब दोस्तों देखिए, या तो आप निशान लगा सकते हो या फिर एक तरीका है जो मैं करता हूँ। ये जो हमारी मशीन यहाँ तक ये है, हम ऐसे यहाँ से उठाएंगे, देखिए कपड़ा अपनी इसकी सीध में से, या आप यहाँ पे चौक से निशान लगा सकते हो। जैसे हमें इतनी उठानी है तो हमें इतना ही कपड़ा उठाना है, ये देखिए ऐसे, और उसको ऐसे रख देंगे। तो दोस्तों मैं यहाँ से उठाऊंगा इसकी सीध से मशीन की, तो ये देखिए एक हिस्से से यहाँ से उठा लूँगा और एक हिस्से से ऐसे। अब दोस्तों इसको हम पंजे को उठाएंगे और इसको यहाँ पे रख देंगे दोस्तों। ये देखिए बिल्कुल आसान है। अब इस पर हम मशीन चलाएंगे, ये देखिए। अब दोस्तों फिर दोबारा से दूसरी प्लेट यहाँ से उठाएंगे और इसको फिर हम ऐसे रख देंगे, ये देखिए। इसको फिर चलाएंगे मशीन को और दोबारा से यहाँ से प्लेट उठाएंगे, ये देखिए ऐसे दोनों हाथों से ऐसे, और इसको फिर हम रख देंगे, ये देखिए। अब फिर चलाएंगे मशीन और इसको यहाँ से कपड़े को उठाएंगे और फिर रख देंगे, ये देखिए। अब दोस्तों इसको फिर उठाएंगे यहाँ से और इसको हम यहाँ पे रख देंगे, ये देखिए। इसको कपड़े को ऊपर कर लेते हैं। अब दोस्तों ये देखिए जो हम, हमने गैप दिया है वो हमारा गैप भी एक सा होना चाहिए। अब दोस्तों इसको हम यहाँ से फिर उठाएंगे और इसको ऐसे रख देंगे, ये देखिए। अब दोस्तों ये देखिए ये हमारा कट आ गया है जो हमारे पार्ट के बीच में होता है, यहाँ से हमारी प्लेट आती है ज़रूर। तो दोस्तों अब ये देखिए अगर हम इसको यहाँ से उठाएंगे और यहाँ रखेंगे तो ये हमारी प्लेट बड़ी हो जाएगी। तो इसके लिए दोस्तों हमें क्या करना है, या तो हम इसमें से तीन प्लेट कर दें, यहाँ की जगह अगर ये प्लेटें हम यहाँ से उठा लेंगे तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, हमारी तीन प्लेटें दो सूत कम हो जाएंगी। तो ये देखिए इसको हम यहाँ पे ऐसे रख देंगे। अब इसको हम फिर यहाँ से उठाएंगे और फिर ऐसे रख देंगे, ये देखिए। अब ये देखिए ये हमारी प्लेट यहाँ पे आ गई ठीक, तो ये हमारी बराबर हो गई प्लेट, ये देखिए। अब दोस्तों फिर उठाएंगे ऐसे ही, अब दोस्तों फिर ऐसे ही उठाएंगे यहीं से, ये देखिए ऐसे दोनों हाथों से, और इसको हम ऐसे रख देंगे, ये देखिए। अब दोस्तों फिर उठाएंगे इसको और ऐसे यहाँ पर रख देंगे। और दोस्तों अगर आपकी एक बार में ये प्लेटें सेट नहीं हो तो आप खोल कर दोबारा से कर सकते हो। अब दोस्तों इस, इसको नाप के देखेंगे हम, ये देखिए ये हमारा यहाँ पर पौने सात इंच आ रहा है, तो हमें नौ इंच के अंदर ये प्लेटें डालनी है। ये देखिए ये हमारा कट आ गया, हमें यहाँ तक डालनी है, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों इसको हम ये देखिए इसको अगर हम यहाँ से डालेंगे तो ये बड़ी प्लेटें हो जाएंगी। पहले हम नाप लेते हैं अपना, ये हमारा पौने आठ इंच आ रहा है, तो हमें नौ इंच में डालनी है। तो हम इसको इसको तीन प्लेटें बना देंगे दोस्तों। देखिए कैसे, इसको हम थोड़ा सा आगे से उठाएंगे ऐसे और इसको ऐसे रख देंगे। ये देखिए, अब इसको यहाँ से फिर उठाएंगे और इसको यहाँ पे रख देंगे। अब इसको हम दोबारा से नापेंगे। ये देखिए दोस्तों, ये साढ़े आठ इंच हो गया, हमें नौ इंच में करनी है, तो ये हमारा आध इंच का गैप हो जाएगा। ये देखिए, ये हमारी हो गई। अब हम इसको नापेंगे, ये देखिए ये हमारा नौ इंच हो गया दोस्तों। और अगर दोस्तों कोई दिक्कत नहीं है, अगर नौ इंच से आपका एक दो सूत कम हो जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, ये हमारी प्लेटें बिल्कुल एक समान गैप में है। अब दोस्तों हम अपनी प्लेटों को गिन लेंगे। ये देखिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, तो हमारी चौदह प्लेटें हैं दोस्तों। और ये जो हमारा जो सेंटर का कट आया है, ये देखिए, ये हमारा आया है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौवीं प्लेट में हमारा सेंटर का कट आया है। तो दूसरी साइड में दोस्तों जो हम नौवीं प्लेट डालेंगे उसमें हमारा सेंटर का कट आना चाहिए दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, दूसरी साइड की प्लेटें हम कैसे डालेंगे, इसको हम यहाँ पे रखेंगे और इसको हम कपड़े को अंदर की तरफ कर देंगे। ये देखिए, बिल्कुल आसान है दोस्तों, एक दो बार आपको दिक्कत होगी, उसके बाद फिर आप आराम से डाल सकते हो। ये देखिए दोस्तों, फिर हम यहाँ से कपड़ा उठाएंगे, ये देखिए ऐसे, और इसको ऐसे रख देंगे। अब इसको फिर उठाएंगे यहाँ से कपड़ा और इसको फिर ऐसे रख देंगे। ये देखिए, फिर मशीन चलाएंगे, इसको फिर उठाएंगे यहाँ से, ये देखिए, और फिर से यहाँ पे रख देंगे। हमें गैप भी बराबर रखना दोस्तों। इसको कपड़े को फिर इधर करेंगे, ये देखिए, फिर यहाँ से उठाएंगे हम और इसको फिर रख देंगे। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, अब यहाँ से फिर उठाएंगे और इसको यहाँ पे रख देंगे। यहाँ पे फिर चलाएंगे मशीन। अब इसको फिर खोल देंगे कपड़े को, ये देखिए। अब यहाँ से फिर उठाएंगे हम और ये देखिए। अब दोस्तों ये हमारा कट आ गया। तो हम हमने दूसरी साइड में जब डाली थी तो यहाँ पर तीन प्लेटें बनाई थी। तो देखिए हम इसको थोड़ा कम करेंगे यहाँ से और यहाँ पे फिर सिलाई लगा देंगे। यहाँ से फिर उठाएंगे हम और सिलाई लगा देंगे। यहाँ से फिर उठाएंगे अपने कट से और ये देखिए फिर सिलाई लगा देंगे। अब दोस्तों फिर दोबारा से हम उसी ट्रैक पर देखिए जहाँ से हमने शुरू से उठाई थी ऐसे ही फिर उठाएंगे और सिलाई लगाते चले जाएंगे। ये देखिए, इसको हम सेट कर लेते कपड़े को अंदर की तरफ करके थोड़ा, ये देखिए। अब दोस्तों फिर से यहाँ से उठाएंगे हम और फिर सिलाई लगाएंगे। अब दोस्तों ये देखिए हमारा कट आ गया। तो हम, हमने लास्ट में जो प्लेट डाली थी उसमें भी हमने तीन प्लेटें बनाई थी, तो इसमें भी हम तीन प्लेटें बनाएंगे। ये देखिए इसको यहाँ से उठाएंगे और यहाँ पे डाल देंगे, ये देखिए। अब दोस्तों पहले हम इसको नाप लेते हैं, क्योंकि हमें नौ इंच में डालनी है। ये ये हमारी पौने आठ इंच हो गई, तो ये नौ इंच में डालने के लिए डल जाएंगे हमारी, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब दोस्तों फिर से यहाँ से उठाएंगे और यहाँ पे फिर डाल देंगे, ये देखिए। अब दोस्तों ये देखिए हमारी एक प्लेट रह गई है। अब हम इसको भी यहाँ पे डाल देते हैं, ये देखिए। एक बार हम इसको दोबारा से नाप लेते हैं। ये हमारी नौ इंच में ये आ गई हमारी प्लेट, ये देखिए। ये देखिए दोस्तों, अब इसको हम घुमा लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, अब ये हमारे जो धागे हैं हम इनकी कटिंग कर देंगे। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों हमारी प्लेटें बिल्कुल बराबर गैप में है। अब हम इसको देखिए आसन से ऐसे पकड़ेंगे इसको हम, और इसको देखिए यहाँ से हम एक बार नाप के देखेंगे। ये देखिए हमारा कपड़ा बराबर आ रहा है बिल्कुल। हल्का फुल्का अगर थोड़ा बहुत दिक्कत हो तो उसमें वो एडजस्ट हो जाता है। देखिए दोस्तों ये बराबर है हमारा, ये देखिए। अब दोस्तों ये देखिए हम इसको belt को रखेंगे यहाँ पे और यहाँ से हम पकड़ेंगे प्लेटों के सेंटर से और इसको हम यहाँ पे रखेंगे, देखिए। अब दोस्तों इसको हम दोबारा से नापेंगे, ये देखिए ये यहाँ पे हमारा ये आ रहा है निशान, तो देखिए इस पर हम कट लगा देंगे। अब दोस्तों जो ये हमारा कपड़ा है ये हम पीछे जो प्लेट आएंगे हम उसमें एडजस्ट करेंगे इसको। अब दोस्तों ये देखिए कट लगा दिए है मैंने इसमें। अब हम इसको अपने salwar को ऐसे रखेंगे, ये देखिए। और जो ये हमारी प्लेटों का जो सेंटर है और जो हमने ये यहाँ पे ये बनाया था नाड़ा डालने का, इस साइड से हम इसको रखेंगे। ये देखिए अपने इसकी जो अंदर वाली सिलाई है सेंटर वाली, इसको यहाँ से मिलाएंगे हम अपनी जो प्लेटों का सेंटर उससे, और इस पर सिलाई लगाएंगे, ये देखिए। अब दोस्तों इसको हम प्लेटों को अच्छी तरह से हाथ लगाकर ऐसे सेट कर देंगे अच्छी तरह से।
<clears throat> अब दोस्तों इस पर हम सिलाई लगाएंगे। ये देखिए प्लेटों को अच्छी तरह से रखेंगे, कोई प्लेटें सिलाई में नहीं आनी चाहिए। ये देखिए अब दोस्तों इसको हम जो हमने कट लगाया था और ये जो हमारा belt का जो बैक हिस्सा है सेंटर वाला, इसको हम इससे कट से मिलाएंगे। ये देखिए, ये देखिए, और इसको बीच से मिलाकर हम इसमें सिलाई लगाएंगे। बिल्कुल आसान तरीके से बता रहा हूँ दोस्तों आपको ये। अगर एक बार में आपसे ये अच्छी तरह प्लेटें सेट ना हो तो दोबारा खोल ली, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए दोस्तों, अब दोस्तों देखिए हम ये जो बैक हिस्सा है हमारा, हम इसको यहाँ पर ऐसे रखेंगे और ये हमारे कट पर बिल्कुल सिलाई आ रही है। तो दोस्तों हम यहीं से प्लेटें डालेंगे। ये देखिए प्लेट डालेंगे पीछे की, देखिए। अब दोस्तों इसको हम कट से उठाएंगे ऐसे और इसको कपड़े को अंदर की तरफ ऐसे सरकाएंगे। ये देखिए, और जो ये हमारा बैक का सिलाई है आसन वाली, इस पर इसके बिल्कुल सिलाई के सेंटर पर ऐसे रख देंगे। ये देखिए, और उंगली से इसको कपड़े को रखकर इसको belt को और इसको ऐसे दबा कर रखेंगे और इस पर सिलाई लगाएंगे। ये देखिए यहाँ तक। अब दोस्तों इसको दूसरी साइड का जो हमारा कट है प्लेट वाला, इसको हम ऐसे लेंगे और जो हमारा दूसरी प्लेट डाली है जो हमने पहले वाली, उससे इस, इसका मुंह, दोनों का मुंह आपस में मिला देंगे। ये देखिए अब दोस्तों इसको हम उंगली से ऐसे रखेंगे और इसको प्लेट पर सिलाई लगा देंगे। ये देखिए अब दोस्तों इसको हम belt को ऐसे रखेंगे और इसको कपड़े को belt से मिलाते हुए salwar के और इस पर सिलाई लगाएंगे। ये देखिए इसको प्लेटों को अच्छी तरह से रखेंगे। ये देखिए ऐसे हाथ लगाकर इसको प्लेटों पर ऐसे और इस पर सिलाई लगाएंगे। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों। अब दोस्तों ये हमारी सिलाई लग गई है। अगर आप इस पर इंटरलॉक करके और ऊपर किनारे की सिलाई मारना चाहते हो तो किनारे की सिलाई मार सकते हो, नहीं तो आप इस पर डबल सिलाई करके और इंटरलॉक लगा के और ऐसे भी आपकी ये ठीक रहेगी। तो मैं इस पर सिलाई मार देता हूँ डबल। ये देखिए और सिलाई मार मारते दफ़ा भी आपको ये देखिए ऐसे कपड़े को इस तरफ रखना है। ये देखिए इसको हम ऐसे एडजस्ट करेंगे। ये देखिए, ये देखिए ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, ये हमारी सिलाई डबल लग गई है। तो दोस्तों ये देखिए, ये हमने प्लेटें डाल ली है इसमें, बिल्कुल अच्छी तरह से हमारी सारी प्लेटें डल गई हैं और हमने belt भी चढ़ा के आपको दिखाया है और आसान तरीके से दिखाया दोस्तों आपको। और दोस्तों अगर आपको कोई salwar स्टिचिंग में कोई दिक्कत हो रही है तो हमने ऑलरेडी एक salwar स्टिचिंग की वीडियो डाली हुई है फुल, आप उसको जाकर देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका वीडियो का लिंक मिल जाएगा आपको। और दोस्तों वीडियो ये आपको कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर लिखना। और दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो हमें लाइक करें, शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पर सेट करें, जिससे कि हमारे आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। Thank you for watching.